आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे हिंदी रिमझिम कक्षा चार के पाठ चौदह, मुफ्त ही मुफ्त के बारे में। एक दिन भीखूबाई का मन नारियल खाने का हुआ। ताज़ा मुलायम कसा हुआ शक्कर के साथ। हम्म, उसके बारे में सोचते ही भीखूबाई ने अपने होठों को चटकारा, वाह, क्या मीठा मीठा सा स्वाद होगा। लेकिन एक छोटी सी समस्या थी, घर में तो एक भी नारियल नहीं था। ओहो, अब मुझे बाजार जाना पड़ेगा, उन्होंने अपनी पत्नी लाभूबेन से कहा। मतलब पहले कुछ पंक्तियों में यह बताया जा रहा है कि मीठू भाई नाम का एक इंसान है जो कि घर में नारियल तलाश रहा है खाने को, पर घर में कोई नारियल ना होने के कारण वह सोच रहा है कि अब उसे बाजार जाना पड़ेगा। लाभूबेन अपने कंधे उचका कर बोली, खाना है तो जाना है। एक समस्या और थी। भीखू भाई ने कहा, पैसे खर्च करने पड़ेंगे। फिर उसकी पत्नी बोली, हाँ, पैसे तो खर्च करने पड़ेंगे। अब तक तो तुम्हें पता लग गया होगा कि भीखू भाई जरा कंजूस थे। वे सीधे खेत में बूढ़े बरगद के नीचे जाकर बैठ गए और सोचने लगे, क्या करूं मैं, क्या करूं। मतलब कि भीखू भाई बड़े ही कंजूस किस्म के व्यक्ति थे और वो नारियल का स्वाद तो चखना चाहते थे, परंतु उसके लिए पैसे खर्चा नहीं करना चाहते थे। तो बेचारे करते क्या ना करते, चुपचाप बैठकर एक बरगद के नीचे सोचने लगे। मगर नारियल खाने के लिए जी ऐसा ललचाया कि वे जल्दी घर वापस लौटकर लाभू बेन से बोले, अच्छा मैं बाजार तक हो आता हूँ, पता तो चले कि नारियल आजकल कितने में बिक रहे हैं। जूते पहनकर छड़ी उठाकर भीखू भाई निकल पड़े। बाजार में लोग अपने अपने कामों में लगे थे। भीखू भाई ने इधर कुछ देखा, उधर कुछ उठाया और दाम पूछा। देखते देखते वे नारियल वाले के पास पहुंच गए। ऐ नारियल वाले, नारियल कितने में दोगे? भीखू भाई ने पूछा। नारियल वाले ने कहा, बस दो रुपए में काका। बस दो रुपए? भीखू भाई ने आंखें फैलाकर कहा, बहुत ज़्यादा है, एक रुपए में दे दो। तो नारियल वाले ने कहा, ना जी ना, दो रुपए सही दाम, ले लो या छोड़ दो। ठीक है ठीक है, भीखू भाई बड़बड़ाए। अच्छा तो बताओ एक रुपए में कहाँ मिलेगा? नारियल वाले ने कहा, यहाँ से थोड़ी दूर जो मंडी है शायद वहाँ मिल जाए। सो भीखू भाई उसी तरफ चल पड़े। मतलब जिस मंडी में उन्हें उम्मीद थी कि सस्ते नारियल मिल सकते हैं, वो उस मंडी की तरफ चल दिए। चलो देख लेते हैं, वे अपने आप से बोले, टहलने का एक मौका है और रुपए भर की बचत भी हो जाएगी। वो खुद ही सोच रहे हैं कि इसे दो फायदे हैं, एक तो रुपए भर की बचत और दूसरा टहलने का बढ़िया मौका। खुशी से घुरघुराते भीखू भाई ने छड़ी को ज़मीन पर थपथपाया।
मंडी में कोलाहल फैला हुआ था। व्यापारियों की ऊँची ऊँची आवाज़ें गूंज रही थी। बटाटा आलू बटाटा आलू, कांदा प्याज कांदा प्याज, गाजर गाजर गाजर, गोभी बंद गोभी गोभी बंद गोभी। मतलब जिस तरीके से एक सब्ज़ी बाज़ार में तरह तरह की सब्ज़ी वालियाँ और सब्ज़ी वाले अपनी सब्जियों को बेचने के लिए आवाज़ें लगाते रहते हैं तो वैसा ही कुछ आवाज़ उस सब्ज़ी बाज़ार में भी था। माथे का पसीना पोंछकर भीखू भाई ने इधर उधर ताका। नारियल वाले को देखकर पूछा, अरे भाई, एक रुपए में कितने नारियल लोगे? सिर्फ़ एक रुपए, सिर्फ़ एक रुपया काका। नारियल वाले ने जवाब दिया, जो चाहे लो जाओ, जल्दी। शिव छे भाई। भीखू काका ने कहा, यह क्या है? मैं इतनी दूर से आया हूँ और तुम पूरा एक रुपया मांग रहे हो। पचास पैसे ही काफ़ी हैं। मैं इस नारियल को लेता हूँ और तुम यह लो, पकड़ो पचास पैसे। नारियल वाले ने झट भीखू भाई के हाथ से नारियल को छीन लिया और बोला, माफ़ करो काका, एक रुपया या फिर कुछ नहीं। लेकिन भीखू भाई का निराश चेहरा देखकर बोला, बंदरगाह पर चले जाओ, हो सकता है वहाँ तुम्हें पचास पैसे में मिल जाए। मतलब भीखू भाई इतने कंजूस कि उन्हें दो रुपए में मिल रहा था तो वो एक रुपए के नारियल खरीदने के लिए काफ़ी दूर चले गए। और अब जब एक रुपए का नारियल मिल रहा है तो उन्हें उससे भी सस्ता चाहिए मतलब कि अब वो पचास पैसे के नारियल की तलाश में बंदरगाह की तरफ़ जा चुके हैं। बंदरगाह बोलते हैं उस स्थान को जहाँ पर जहाज़, पानी के बड़े बड़े जहाज़ लगते हैं। भीखू भाई अपनी छड़ी से टेक लगाकर सोचने लगे, आखिर पचास पैसे तो पूरे पचास पैसे हैं, वैसे भी मेरी टांगों में अभी भी दम है। पैरों को घसीटते हुए भीखू भाई चलने लगे। हर दो कदम पर रुककर जेब से बड़ा सफ़ेद रुमाल निकालकर वे अपना पसीना पोंछते। सागर के किनारे एक नाव वाला बैठा था, उसके सामने दो चार नारियल पड़े थे। अरे भाई, एक नारियल कितने में दोगे? भीखू भाई ने पूछा और कहा, ये तो काफ़ी अच्छे दिखते हैं। काका, ये कोई पूछने वाली बात है? केवल पचास पैसे? नाव वाले ने कहा। पचास पैसे? भीखू भाई मानो हैरानी से हक्के बक्के हो गए। इतनी दूर से पैदल आया हूँ, इतना थक गया हूँ और तुम कहते हो पचास पैसे? मेरी मेहनत बेकार हो गई ना? ना भाई ना, पचास पैसे बहुत ज़्यादा हैं। मैं तुम्हें पच्चीस पैसे दूँगा, यह लो रख लो। ऐसा कहते हुए भीखू भाई झुककर नारियल उठाने ही वाले थे कि नाव वाले ने कहा, नीचे रख दो, मेरे साथ कोई सौदा वौदा नहीं चलेगा। थोड़ी देर बाद उसने भीखू भाई की ओर ध्यान से देखा और ठंडे दिमाग से बोला, सस्ते में चाहिए? नारियल के बगीचे में चले जाओ, वहाँ ढेर सारे मिल जाएँगे मनपसंद दाम में।
भीखू भाई ने फिर अपने आप को समझाया, इतनी दूर आया हूँ, अब बगीचे तक जाने में हर्ज ही क्या है? क्या परेशानी है अब अगर बगीचे तक जाना भी पड़े तो? सच बात तो यह थी कि वे काफ़ी थक चुके थे, मगर 25 पैसे बचाने के ख्याल से उनमें फुर्ती आ गई। भीखू भाई ने सोचा, दोगुना ज़्यादा चलना पड़ेगा, पर चार आने बच भी तो जाएँगे, और फिर कोई भी चीज़ मुफ़्त में कहाँ मिलती है। भीखू भाई नारियल के बगीचे में पहुँच गए। वहाँ के माली को देखकर उससे पूछा, यह नारियल कितने में बेचोगे? माली ने जवाब दिया, जो पसंद आए ले जाओ, बस पच्चीस पैसे का एक। देखो कितने बड़े बड़े हैं। हे भगवान, पच्चीस पैसे! पूरा रास्ता पैदल आने के बाद भी जूते घिस गए, पैर थक गए और अब पैसे भी देने पड़ेंगे। मेरी बात मानो, एक नारियल मुफ़्त में ही दे दो। हाँ भाई, देखो मैं कितना थक गया हूँ। भीखू की बात सुनकर माली ने कहा, अरे काका, मुफ़्त में चाहिए ना? यह रहा पेड़ और वह रहा नारियल। पेड़ पर चढ़ जाओ और जितने चाहे तोड़ लो। जहाँ यहाँ नारियल की कोई कमी नहीं है। पैसे तो मेरी मेहनत के हैं। सच, जितना चाहूँ ले लूँ। भीखू भाई तो खुशी से फूले न समाये। मेरा यहाँ तक आना बेकार नहीं गया। उन्होंने सोचा कि मैं अब यहाँ तक आया हूँ तो अब जब नारियल मुफ़्त में लेने के मौके मिल रहे हैं तो मुझे इसे खोना नहीं चाहिए। पेड़ पर चढ़ते चढ़ते भीखू भाई ने सोचा, बहुत अच्छे, मेरी तो किस्मत खुल गई, जितने नारियल चाहे तोड़ लूँ और पैसे भी ना दूँ, क्या बात है। भीखू भाई ऊपर पहुँच गए। फिर वे टहनी और तने के बीच आराम से बैठ गए और दोनों हाथों को आगे बढ़ाने लगे सबसे बड़े नारियल को तोड़ने के लिए। जक, पैर फिसल गए। भीखू भाई ने एकदम से नारियल को पकड़ लिया। उनके दोनों पैर हवा में झूलते रह गए। ओ माँ, अब मैं क्या करूँ? भीखू भाई चिल्लाने लगे, अरे भाई मदद करो। उन्होंने नीचे माली ख-, उन्होंने नीचे खड़े माली से विनती की। माली ने कहा, वो मेरा काम नहीं काका, मैंने सिर्फ नारियल लेने की बात की थी, बाकी सब तुम्हारे और तुम्हारे नारियल के बीच का मामला है। पैसे नहीं, खरीदना नहीं, बेचना नहीं और मदद नहीं, सब कुछ मुफ्त। तभी ऊंट पर सवार एक आदमी वहाँ से गुजरा। अरे ओ, भीखू भाई जोर जोर से बुलाने लगे, ओ ऊँट वाले, मेरे पैर मेरे पैर वापस पेड़ पर टिका दो ना, बड़ी मेहरबानी होगी। ऊँट वाले ने कहा, चलो मदद कर देता हूँ, मेरा क्या जाता है। ऊँट की पीठ पर खड़े होकर उसने भीखू भाई के पैरों को पकड़ लिया। ठीक उसी समय ऊँट को हरे हरे पत्ते नजर आए। पत्ते खाने के लालच में ऊँट ने गर्दन झुकाई और वह अपनी जगह से हट गया।
बस वह आदमी ऊँट की पीठ से फिसल गया। अपनी जान बचाने के लिए उसने भीखू भाई के पैरों को कस पर कसकर पकड़ लिया। अब दोनों क्या करते? इतने में एक घुड़सवार आया। अरे सांभलो छो, पेड़ से लटके दोनों पुकारने लगे। सुनो भाई, कोई बचाओ बचाओ। घुड़सवार को देखकर भीखू भाई ने दुहाई दी, ओ मेरे भाई, मुझे पेड़ पर वापस पहुंचा दो। हम्म, एक मिनट भी नहीं लगेगा, मैं घोड़े की पीठ पर चढ़कर इनकी मदद कर देता हूँ। यह सोचकर घुड़सवार घोड़े पर उठ खड़ा हुआ। लेकिन कौन कहता है घोड़ा ऊंट से बेहतर है? हरी हरी घास दिखाई देने पर दोनों एक जैसे हैं। घास के चक्कर में घोड़ा आगे बढ़ा और छोड़ चला अपने मालिक को ऊंट वाले के पैरों से लटकते हुए। एक दो और अब तीनों के तीनों झूलते रहे नारियल के पेड़ से। काका काका, कस के पकड़े रहना। हाँ, घुड़सवार ने पसीना पसीना होते हुए कहा, जब तक कोई बचाने वाला ना आए कहीं छोड़ ना देना, मैं आपको सौ रुपए दूंगा। काका काका, अब ऊंट वाले की बारी थी, मैं आपको दो सौ रुपये दूंगा, लेकिन नारियल को छोड़ना नहीं। सौ और दो सौ, बाप रे बाप, तीन सौ रुपये। भीखू भाई का सिर चकरा गया, इतना इतना सारा पैसा। खुशी से उन्होंने अपने दोनों बाहों को फैलाया और नारियल गया हाथ से छूट। धड़ाम से तीनों जमीन पर गिरे, घुड़सवार, ऊंट वाला और भीखू भाई। भीखू भाई अपने आप को संभाल ही रहे थे कि एक और बहुत बड़ा नारियल उनके सिर पर आ फूटा और वो भी बिल्कुल मुफ्त। यह कहानी का, इस कहानी का अनुवाद किया है संध्या राव ने और कहानी की लेखिका हैं ममता पंड्या। आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में मिलेंगे फिर से नए पार्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।